हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे विषय गणित की वर्कशीट वर्कशीट नंबर 18 तिथि है बच्चों 6 सितंबर। कक्षा छः की मैं यहाँ बात कर रही हूँ। आज का विषय उप विषय है भिन्न भिन्न की अवधारणा। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। देखिए बच्चों, भिन्न एक संख्या है जो एक पूर्ण के हिस्से को दर्शाती है। पूर्ण एक वस्तु या वस्तुओं का समूह होता है। ठीक है बच्चों, नोट, एक स्थिति को व्यक्त करते समय वह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि सभी भाग बराबर हों। जैसे पाँच बाय सात में पाँच अंश है और सात हर है, तो ये तो अंश हुआ और ये हर हुआ, यानी कि सातवें का पांचवा भाग। ठीक है, ये एक हमारा पूरा हो गया, एक के हमने ये चार भाग किए। ठीक है, एक के एक के ही हमने यहाँ चार भाग किए, एक के ही हमने यहाँ चार भाग किए, लेकिन ये तो पूरा एक हुआ, यहाँ पे खाली एक भाग हुआ, यहाँ पे दो भाग हुए, यहाँ पे तीन भाग हुए, तो किसके हुए? सभी चार के हुए। ठीक है, संख्या रेखा पर भिन्न। अब देखिए बच्चों, यहाँ पे आपको क्या बताना है। अब बच्चों देखिए, रेखा पे भिन्न कैसे, जीरो और एक, यहाँ पे इसका क्या आया, आधा। इसी तरह जीरो और एक, ये क्या होगा, एक बाय चार, एक दो बाय चार और तीन बाय चार। इसी तरह देखिए बच्चों, जीरो से आठ, तो ये होगा एक बाय आठ, ठीक है, दो बाय आठ, तीन बाय आठ, चार बाय आठ, पाँच बाय आठ, छः बाय आठ, सात बाय आठ, और पूरे भाग को हम एक बोलेंगे। भिन्न को संख्या रेखा पर निरूपित कर सकते हैं। संख्या रेखा पर प्रत्येक भिन्न एक बिंदु से संबंधित होता है। प्रश्न पहला, निम्न को संख्या रेखा पर निरूपित करें। अब बच्चों देखिए, हमें यहाँ दिया गया है, हमें इन्हें संख्या रेखा पर क्या करना है, निरूपित करना है, दर्शा के बताना है। अब बच्चों देखिए, इस तरह से हमें रेखा बनाएंगे। ठीक है, अब देखिए इसमें हमें दो बाय तीन और एक बाय तीन बताना है, तो ये हमारा शून्य होगा, ये हमारा एक होगा, ये हमारा एक बाय तीन होगा, ये होगा दो बाय तीन और ये पूरा एक। ठीक है, इसी तरह अगला देखिए, दो बाय पाँच और एक बाय पाँच, तो ये हमारा शून्य हो जाएगा, ये हमारा एक हो जाएगा। ठीक है, ये हमारा एक बाय पाँच होगा, ये हमारा दो बाय पाँच होगा। ठीक है, अगला इसी तरह देखिए बच्चों, अब एक बाय पाँच, दो बाय पाँच पूछा है, तीन बाय पाँच भी हमारा होगा और चार बाय पाँच भी हमारा यहाँ होगा, ठीक है। अगला एक बाय छः और पाँच बाय छः पूछा है तो यहाँ ज़ीरो होगा और यहाँ एक होगा। अब हमसे क्या पूछा है? एक बाय छः तो एक कितने हिस्से करेंगे? एक, दो दो, तीन, चार, पाँच और ये पूरा छः। तो एक बाय छः, दो बाय छः, तीन बाय छः, चार बाय छः और पाँच बाय छः और छः बाय छः यानी पूरा एक यहाँ हो जाएगा। अगला है तीन बाय सात और छः बाय सात। तो बच्चों तीन बाय सात और छः बाय सात मैं यहाँ बना देती हूँ। तो सात हिस्से हमें करने हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात, तो ये एक हो जाएगा। ये एक बाय सात, दो बाय सात, तीन बाय सात, चार बाय सात, पाँच बाय सात और छः बाय सात। तो छः बाय सात और तीन बाय सात हमने यहाँ पे रेखा पे दर्शा दिया, ठीक है। अगला प्रश्न है, संख्या रेखा पर बिंदु ए और बिंदु बी के लिए भिन्न लिखें। अब बच्चों यहाँ पे हमें भिन्न लिखने हैं, हमें यहाँ बिंदु रेखा दी गई है, तो यहाँ पे हम कैसे लिखेंगे? तो देखिए बच्चों, इसे हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, यहाँ पे छः दिया गया है, पूरी लाइन कितने भाग के छः, तो ये इसका कितना हिस्सा होगा? दो बाय छः, और ये कितना होगा? पाँच बाय छः, ठीक है। अगला है छायांकित भाग को भिन्न के रूप में लिखें। अब बच्चों छायांकित जो हमें भाग दिया गया है इन्हें हमें भिन्न के रूप में लिखना है। ये कितना भाग है पूरा बच्चों? चार, एक, दो, तीन, चार, और छायांकित कितने हैं? तीन, तो यहाँ लिखेंगे तीन बाय चार। इसी तरह अगला है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, पूरे भाग कितने हैं? आठ, और छायांकित कितने हैं? दो, ठीक है। अगला देखिए बच्चों प्रश्न चार, निम्नलिखित भिन्न संख्याओं को किसी भी ज्यामितीय आकृति द्वारा छायांकित को दर्शाएं, ठीक है। अब तीन बाय चार बोला, तीन बाय चार हम कैसे करेंगे? तीन बाय चार हम इस तरह से एक गोला बनाए, इसके चार भागों में हमने बांटा। अब इसमें तीन भागों में हमने रंग कर दिया, एक, दो और तीन, तो ये होगा तीन बाय चार। इसी तरह तीन बाय पाँच, अब बच्चों तीन बाय पाँच यानी तीन भाग हमें छायांकित करना है, तो इस तरह से एक, दो, तीन, चार और पाँच, तो तीन भाग इसके छायांकित करेंगे, एक, दो और तीन, ठीक है। इसी तरह अगला दो बाय छः, अब दो बाय छः हम कैसे करेंगे? तो हमने फिर से एक आकृति बनाई, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब इनमें एक और दो, इन दोनों को हमने छायांकित कर दिया। इस तरह से हम सभी को ये बनाना है, ठीक है। इस तरह से आप सभी को अपनी वर्कशीट कंप्लीट करनी है। अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो सभी लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और साथ ही साथ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी का बच्चों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।